सो हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम transposition के बारे में देखने वाले हैं। तो हम क्या देखते हैं कि transposition की ज़रूरत हमके कब पड़ती है कि जब हम थ्री फेज transmission lines देखते हैं और उसमें जब हम अनसिमेट्रिकल स्पेसिंग कर देते हैं तो उसकी वजह से वहाँ पर इंडक्टेंस उनका डिफरेंट हो जाता है और उसकी वजह से फिर वहाँ पर जो वोल्टेज ड्रॉप होता है लाइन में वो डिफरेंट होने लगता है उसकी वजह से, और हमें डिफरेंट वोल्टेज रिसीव होता है, मीन्स वो सिस्टम अनबैलेंस हो जाता है वहाँ पे। तो चलिए हम इसे एक बार थोड़ा सा देखते हैं अच्छे से और इसे समझने की कोशिश करते हैं। ये हमारे तीन conductor हैं, मान लिया इसके बीच का डिस्टेंस जो है हमारा डी वन है और इनके बीच का डिस्टेंस जो है हमारा मान लिया कि मैंने डी टू है और इनके बीच का डिस्टेंस मैंने मान लिया कि डी थ्री है। तो यहाँ पर क्या होता है कि जब हम इसे बैलेंस कंडीशन लेते हैं, means if D one equals to D two equals to D three equals to D, तो तब तो कोई प्रॉब्लम नहीं होती, तब हमें transposition की ज़रूरत भी नहीं पड़ती। तो लेकिन जब हम क्या करते हैं, जब ये डिफरेंट जो है इनके बीच का स्पेसिंग जो है वो डिफरेंट होती है, तब यहाँ पर क्या होता है, इनके बीच का जो फ्लक्स लिंकेज होता है ना वो डिफरेंट होता है। मीन्स अगर ये conductor ए है, ये बी है और ये सी है, तो इनके बीच का जो फ्लक्स लिंकेज है वो डिफरेंट हो जाता है। तो मैं क्या बोल रहा हूँ, जो psi one psi sorry A not equal to psi B not equal to psi C. अब ये साई ए का मतलब ये हो गया हमारा कि इसमें हमारा ए का इंटरनल फ्लक्स लिंकेज होगा और इसका एक्सटर्नल होगा, मीन्स इसका ये क्या हो गया सेल्फ फ्लक्स लिंकेज ए का, उसकी और उसके बाद बी और सी की वजह से जो इसके म्यूचुअल एक्सटर्नल फ्लक्स लिंकेज होगा वो सबमिशन है ये साई ए, और इसी तरह साई बी और इसी तरह साई सी। जब हमारा ये फ्लक्स लिंकेज डिफरेंट हो गया तो हम क्या देखते हैं कि हमारा इंडक्टेंस जो है वो भी डिफरेंट हो जाएगा, क्योंकि इंडक्टेंस का हमने फॉर्मूला देख रखा है। ये मान लिया हमने कि यहाँ पर एक बैलेंस लोड कनेक्ट है और करंट सेम है, ठीक है, करंट सेम है इनमें, मान लिया कि I A I B I C और इनके बीच में जो ये करंट है ये बैलेंस है, फिर भी क्या है, लेकिन हम देखते हैं कि जब ये psi means flux linkage different है उसकी वजह से इसका इंडक्टेंस भी डिफरेंट हो जाता है। तो मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ not equal to inductance of B not equal to inductance of C, ठीक है। अब क्या देखते हैं कि हमारी जो transmission lines है यहाँ पे, ये मान लिया मैं transmission lines को शो कर रहा हूँ इससे, यहाँ से हमने ये हमारा सेंडिंग या फिर जनरेटिंग एंड है, मैं लिख लूँ यहाँ पर तो जनरेटिंग एंड, और यहाँ से हमने एक कांस्टेंट वोल्टेज इसमें से फिट किया, ठीक है, कांस्टेंट वोल्टेज वी एस, ठीक है। और उसके बाद हमने क्या देखा कि ये मान लो कोई इसका जो transmission lines का कंडक्टर ए है, बी है, सी है, ठीक है। अब हमने ये क्या देखा कि जो ए का इंडक्टेंस है ये मान लिया, बी का इंडक्टेंस ये और सी का इंडक्टेंस ये। हमने क्या कहा कि भाई जो इनका इंडक्टेंस है वो सेम नहीं है। अब इसकी वजह से, इंडक्टेंस की वजह से जो वोल्टेज ड्रॉप होगा ना इस transmission lines में, लाइक अगर मैं बोलूँ कि ए के लिए जो वोल्टेज ड्रॉप है वी डी ए है और बी के लिए वी डी बी है और सी के लिए हमारा मान लिया वी डी सी है। और भाई जब ये हमारा इंडक्टेंस ही डिफरेंट है तो इनकी वजह से जो वोल्टेज ड्रॉप हो रहा है वो भी डिफरेंट होगा। तो मेन से यहाँ पे मैं लिख लूँ V D A not equals to V D B not equals to V D C. तो अब क्या है कि जो हमारा रिसीविंग एंड वोल्टेज होता है यहाँ पर वी आर ए मान लिया हमने, यहाँ पर हमें इस वाले में V R B voltage receive हो रहा है और यहाँ पर वी आर सी। यहाँ पर जब हम लोड एंड पे हम जब वोल्टेज को रिसीव करते हैं तो हम क्या देखते हैं कि यहाँ पर हमें डिफरेंट वोल्टेज रिसीव होता है, जबकि यहाँ से हमने एक कांस्टेंट वोल्टेज फेड किया था, ठीक है। तो मैं यहाँ पर लिख लूँ क्या, V R A not equals to V R B not equals to V R C. अब मीन्स यहाँ पर आके सिस्टम हमारा अनबैलेंस हो गया। अगर हम इसे एक एग्जांपल के थ्रू समझें, मान लिया कि जस्ट एग्जांपल ले रहा हूँ मैं ये कि यहाँ से हमने 220 वोल्टेज का हमने यहाँ से सप्लाई फिट की, ठीक है, वोल्टेज कांस्टेंट वोल्टेज तीनों में। अब क्या हुआ, यहाँ पर इंडक्टेंस तीनों का डिफरेंट था। अब ये इंडक्टेंस डिफरेंट है क्यों, मेन रीज़न तो यही देखा जाएगा ना कि भाई इसका जो स्पेसिंग थी इनके बीच में वो डिफरेंट थी। तो ए के बी, ए और बी के बीच की स्पेसिंग कितनी थी हमारी, ए और बी के बीच में डी थ्री, यहाँ पर इसके इसके बीच में डी वन और इसके और इसके बीच में हमारी डी टू। तो हम क्या देखते हैं कि इनके जो इंडक्टेंस है इस स्पेसिंग की वजह से डिफरेंट इनकी वैल्यू थी। तो अब 220 में से हमारा मान लो यहाँ पर कुछ 6 वोल्टेज वोल्टेज ड्रॉप हो गया, ठीक है, और यहाँ पर कुछ 8 वोल्टेज हो गया वोल्टेज ड्रॉप, और यहाँ पर कुछ 5 ही वोल्टेज वोल्टेज ड्रॉप हुआ। तो अब क्या होगा, हमें जो ये 220 वोल्टेज यहाँ से फेड किया था, जब इतना वोल्टेज ड्रॉप इधर हो गया तो यहाँ पर हमें कितना मिलेगा, 220 में से ये गया तो हमारा यहाँ पर कुछ 214 मिलेगा, ठीक है। और मीन्स वी आर ए हमें कितना मिल रहा है, 214, ये एग्जाम्पल, इसी एग्जाम्पल के केस में जो ले रहा हूँ मैं। और यहाँ पे क्या मिलेगा हमें, सिर्फ 212, और यहाँ पर हमें क्या मिलेगा, सिर्फ 215, ठीक है, वोल्टेज।
तो हम क्या देखते हैं कि इधर आके हमारा सिस्टम अनबैलेंस हो जाता है। तो इसी का जो ये अब हमारी प्रॉब्लम हुई है ना, इसे सोल्व करने के लिए हम transposition करते हैं। तो चलिए मैं थोड़ा सा transposition के बारे में लिख देता हूँ यहाँ पे। तो बेसिकली हम कुछ नहीं करते, इसे दो रेगुलर सेक्शन में तोड़ के वहाँ से इसका conductor को इंटरचेंज कर देते हैं इनकी पोजीशन को। तो मैं इसके बारे में अगर लिखूँ तो टू ओवरकम, तो ये होगी हमारी इसकी डेफिनेशन। तो हम इसमें कुछ खास नहीं लिखा मैंने, बस यही लिखा है कि इस प्रॉब्लम से हम ओवरकम होने के लिए क्या करते हैं कि एक इसके जो सीक्वेंस है इसको इंटरचेंज कर देते हैं conductor का हम कुछ रेगुलर इंटरवल पे, और उसकी वजह से क्या होता है इसका इंडक्टेंस जो एवरेज इंडक्टेंस आता है वो अप्रोक्सीमेट सेम हो जाता है। और जब हमारा इंडक्टेंस सेम हो जाएगा तो हमारा रिसीविंग एंड वोल्टेज जो होगा वो सेम होगा। क्यों? क्योंकि सेम इंडक्टेंस की वजह से सेम वोल्टेज ड्रॉप होगा। अब ये डिफरेंट वोल्टेज ड्रॉप इसीलिए तो हो रहा था क्योंकि हमारा यहाँ पर इंडक्टेंस डिफरेंट था। तो चलिए हम देखते हैं कि कैसे करते हैं हम transposition. तो पहली कंडीशन में हमने क्या देखा, कुछ ऐसे था कि मैं बना लेता हूँ जल्दी से। तो ये हमारी फर्स्ट कंडीशन थी जिसमें ये conductor ऐसे गए हुए हैं, मीन्स यहाँ से ये जुड़े हुए हैं ऐसे, और ये conductor ए है और ये conductor बी है और ये conductor हमारा सी है। लेकिन अब जब हम transposition करते हैं, क्या करते हैं कि इस conductor को इसमें, इस conductor को फिर इधर जोड़ देंगे, इनका ऐसे सीक्वेंस बदल जाता है। तो चलिए मैं एक बार दूसरी उसकी फिगर बना लेता हूँ जिससे आपको अच्छे से समझ में आ जाए। तो तो ये, ये हमारा मान लो conductor है। पहले क्या था, ये conductor जो है हमारा ऐसे जुड़ा हुआ था, ये यहाँ से ऐसे ऐसे जुड़ा हुआ था और ऐसे हमारी transmission lines चल रही थी। और अगर मैं बात करूँ कि ये conductor हमने मान लिया कि ये कोई conductor की पोजीशन यहाँ पर ए है। देखो भाई conductor का मटेरियल तो हम सेम यूज कर रहे हैं यहाँ पर और सेम क्रॉस सेक्शनल एरिया है उसका, लेकिन डिफरेंट क्या आ रहा था कि यहाँ पर जो स्पेसिंग थे ना इनके बीच में, उसका डिफरेंस था। यहाँ पर डी थ्री थी इसके बीच में और यहाँ पर डी टू थी, सॉरी डी वन थी यहाँ पे बी और सी के बीच में, और ए और सी के बीच में ना डी टू थी हमारी।
तो ये हमारी स्पेसिंग डिफरेंट थी यहाँ पे। तो हम क्या देखते हैं कि मान लिया कि इस transmission lines की लेंथ जो है ना एल है, और यहाँ पर हमारा एक वोल्टेज रिसीव हो रहा है और यहाँ से हमने एक कोई constant voltage constant voltage fed कर रखा है, ठीक है। और अब क्या देखते हैं हम कि यहाँ से हमने transposition करने के लिए यहाँ से हमने conductor को ऐसे किया कि इस conductor को हम इधर लिया है इस इतने दूर बाद, और इसके बाद हम इधर लिया है, और इसको यहाँ से इधर जोड़ लिया, इसको ऐसे, इसको इधर और इसको इधर। और ये हम ऐसे करते हैं कि इन जो एल डिस्टेंस है, ये लेंथ इसकी, वो तीन बराबर बराबर हिस्सों में बढ़ जाए। दो जगह करेंगे और इससे क्या हो कि तीन बराबर बराबर हिस्सों में बढ़ जाए। मेरा कहने का मतलब ये है कि ये डिस्टेंस जो है हमारी एल बाई थ्री होनी चाहिए, फिर इसके बाद ये हमारी एल बाई थ्री होनी चाहिए और ये एल बाई थ्री हो जाएगी, ठीक है। और अब मैं बात करूं तो हम देखें कि मान लिया हमने कि इस वाले यहाँ से जो वोल्टेज था हमारा वी ए है, यहाँ से जो वोल्टेज है हमारा वी बी है और यहाँ से जो वोल्टेज है हमारा वी सी है। तो अगर अब हम देखें कि मैं क्या बोलूँ, इंडक्टेंस डिफरेंट क्यों था हमारा, क्योंकि हमारे इसकी स्पेसिंग डिफरेंट थी लेकिन conductor तो सेम था हमारा। तो conductor का इंडक्टेंस से मतलब conductor के मटेरियल या फिर उसके शेप साइज का कोई मैटर नहीं था इंडक्टेंस से। इसका इंडक्टेंस इसलिए डिफरेंट था बस क्योंकि ये जो D one D two D three है ये बराबर नहीं है। तो मैं पोजीशन की बात करूं कि ए पोजीशन पे हमारा मान लिया कोई conductor जाता है तो उसकी जो इंडक्टेंस है वो एल ए है, ठीक है। और वही, वही यहाँ भी एल ए होगा, यहाँ भी एल ए है, ठीक है। उसी तरह अगर conductor कोई जो है बी पोजीशन पे जाता है तो मीन्स इस वाली पोजीशन पे आता है तो उसका इंडक्टेंस जो है बी है, ठीक है। यहाँ भी एल बी होगा, यहाँ भी, ठीक है। उसी तरह अगर ये एल सी पे मतलब सी पोजीशन पे आता है तो उस conductor का मान लिया हमने जो इंडक्टेंस है एल सी है, ठीक है। तो ये हो गया। अब हम क्या देखते हैं कि हर वोल्टेज हमारा देखना कि हर, हर वोल्टेज जो है हमारा एल बाई थ्री डिस्टेंस के लिए, अब यहाँ पर देखो इस अरेंजमेंट की वजह से हर वोल्टेज जो है हमारा हर इंडक्टेंस को, हर पोजीशन की इंडक्टेंस को सेम डिस्टेंस के लिए फेस कर रहा है। मीन्स मेरे कहने का मतलब क्या है, अगर मैं यहाँ पर आपको लिख के समझाऊँ, मैं ये बस जैसे एग्जांपल के थ्रू आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ अच्छे से, लेकिन transposition बस यहीं तक होता है कि ऐसे हम कनेक्शन कर देते हैं, इसी को हम transposition बोलते हैं, ठीक है। लेकिन अगर इसे हम अच्छे से समझना चाहें कि भाई अगर हमने कर दिया तो हुआ क्या है इससे, तो उसे समझाने के लिए मैं क्या बात कर रहा हूँ कि मान लो वी ए जो वोल्टेज था हमारा वी ए, उसे हम देखें कि भाई उसने ए एल बाई थ्री के लिए देखो पहले कौन सा इंडक्टेंस फेस किया, उसने किया भाई एल ए इंडक्टेंस को फेस, ठीक है। उसके बाद next L by three means ये इधर आ गया बी पोजीशन पे, तो उस वाल next L by three distance के लिए उसने देखो L by sorry L B inductance को फेस किया। फिर वो जब सी पोजीशन पे आया तो उसने एल बाई थ्री डिस्टेंस के लिए एल सी इंडक्टेंस को फेस किया। इसी तरह अगर मैं वोल्टेज वी बी की बात करूं तो यहाँ भी देखें हम तो वी बी ने पहले हमारा एल बी इंडक्टेंस को फेस किया, फिर वो जब सही पोजीशन पे आया तो एल बाई थ्री डिस्टेंस के लिए उसने एल सी को किया, फिर एल बाई थ्री जब ये यहाँ से इधर गया तो इसने एल ए को किया, ठीक है। इसी तरह अगर हम एल वी सी की बात करें तो यहाँ भी यही हुआ कि उसने first L by three distance के लिए L C inductance of position C और L by three next L by three के लिए inductance of position A, next L by three के लिए इंडक्टेंस ऑफ पोजीशन बी। अगर आप देखो तीनों तीनों वोल्टेज जो थे हमारे, देखो V A V B V C जो भी तीनों वोल्टेज थे हमारे, उन तीनों ने सेम इंडक्टेंस फेस किया है। क्या एल ए अगर देखोगे L A plus L B plus L C, देखो L A L B L C, L A यहाँ पे क्या था, पहले इसने एल सी को फेस किया, फिर एल ए को फेस किया, फिर एल बी को किया, यहाँ पे बी है। तो देखो तीनों में सेम है। इससे हमें क्या पता चलता है, जो हमने ये अरेंजमेंट किया है ना, ये इन conductor का पोजीशन का इंटरचेंज किया है, इससे क्या हो रहा है कि इनका इंडक्टेंस जो है सेम आ जा रहा है। देखो सेम इंडक्टेंस फेस कर रहे हैं ये वोल्टेज जो है तीनों, इसकी वजह से क्या होगा, देखो वोल्टेज ड्रॉप तो अब भी होना है, लेकिन अब क्या है इंडक्टेंस तीनों का सेम हो गया, तो उसकी वजह से वोल्टेज ड्रॉप जो है हमारा, जो पिछली मैं बता रहा था ये V D A V D B V D C means voltage drop at A, voltage drop at B, voltage drop at C. अब ये बराबर होगा क्योंकि हमारा जो इंडक्टेंस है इनका तीनों का, इनका एवरेज इंडक्टेंस जो है बराबर है, ठीक है। और इसकी जब वोल्टेज ड्रॉप बराबर हो गया तो हमारा जो रिसीविंग एंड वोल्टेज था ये ये भी बराबर आएगा। भले ही देखो मेरे कहने का मतलब ये है कि ये बस बराबर हुए हैं, इनकी वैल्यू अभी भी कुछ ना कुछ है, जो ये डिफरेंस था ना ये छः आठ पाँच, ये ये ख़त्म हुआ है, ये वोल्टेज ड्रॉप नहीं ख़त्म हुआ है। मीन्स अगर ये पाँच वोल्टेज तो इस वाले केस में अब transposition के बाद अगर ये पाँच बच रहा है तो ये भी पाँच ही होगा, ये भी पाँच ही होगा। अब अगर तीनों पाँच पाँच होंगे तो यहाँ पर दो सौ पंद्रह हमें वोल्टेज मिलेगा और तीनों बराबर होगा, और इसकी वजह से ये सिस्टम बैलेंस रहेगा। एटलीस्ट बैलेंस तो है हमारा, लॉस तो होना है भाई, ठीक है। तो मैं यहाँ पे लिख दूँ और हमें रिसीविंग एंड पे मीन्स वी आर ए बराबर हमें मिल जाएगा वी आर बी बराबर मिल जाएगा हमें वी आर सी. अब देखो हमारी प्रॉब्लम जो थी डिफरेंट वोल्टेज मिल रहा था वो सॉल्व हो चुकी है। तो आई होप आपको ये अच्छे से समझ में आ गया होगा। और अगर आपको L A L B L C या फिर transposition के बाद इसका जो फॉर्मूला आता है उसकी, उसको देखना है तो आप इससे पहले मैंने डेरिवेशन वाली वीडियो अपलोड कर रखी है, वो भी देख, जाके देख सकते हो। लेकिन अगर आप एक ही diploma स्टूडेंट हो तो आपके लिए इतना इनफ है, आपको डेरिवेशन की ज़रूरत नहीं है। और अगर आप डिग्री स्टूडेंट हो और आप किसी कंपटीशन एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो, S S C J E, R R B J E या फिर किसी स्टेट लेवल जे ई एग्ज़ाम की, तो आपको डेरिवेशन देखना चाहिए और उसे अच्छे से बेसिक से समझना चाहिए। आई होप आपको ये अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब लेकिन अगर आपका कहीं इसमें फिर भी डाउट है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.